दोस्तों आज की वीडियो जो रहने वाली है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। जो भी बच्चे बोल रहे थे कि सर pile के बारे में बताइए, pile foundation पे वीडियो लेके आइए, तो आज की जो वीडियो रहेगी टोटल आपके लिए मैं क्या लेके आया हूँ, आज आपके लिए मैं लाया हूँ पूरा मतलब इंटरव्यू प्रिपरेशन भी उससे हो जाएगी। जब आप साइट पे जाओगे, परफॉर्म करोगे pile foundation को, तो वो आप इजीली कर सकते हो इस वीडियो के बाद, क्योंकि इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल मिलने वाली है कि कैसे आपको करना है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, क्या-क्या इंटरव्यू में पूछा जाता है, वो सब चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो कंप्लीट वीडियो देखना, थोड़ा सा टाइम आपका लूँगा, 10 से 15 मिनट में आपके लूँगा, लेकिन उसमें काफ़ी नॉलेज आके देके जाने वाला हूँ। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, मतलब बेसिक मैं बता देता हूँ, ये हर एक बच्चे को पता होगा कि pile foundation करते क्यों है। ब्रिज हो गए, घर की कंस्ट्रक्शन हो गई, या कोई भी स्ट्रक्चर बनता है, अगर बेरिंग कैपेसिटी नीचे ठीक नहीं है, वाटर लेवल ऊपर है, ब्लैक कॉटन सॉइल है, या पॉइंट लोड कुछ भी आने वाला है, तो दिक्कत होती है कि वो नीचे मिट्टी बेयर नहीं कर पाएगी, सेटलमेंट होगी, नीचे बैठ जाएगी और आपके घर में क्रैक या वो कोलैप्स हो सकते हैं, कोई भी स्ट्रक्चर है घर की अगर मैं बात करूं तो। इसलिए हम क्या करते हैं, pile foundation वहां पे देते हैं। तो काफ़ी टाइप की pile foundation होती हैं, मतलब लोड बेरिंग रहती है, एंड बेरिंग रहती है। तो इसमें मतलब आपने सुना होगा जो एंड बेरिंग होती है वो क्या होती है, जहाँ हार्ड स्टार्टर आ जाता है तो थोड़ी डेप्थ तक दी जाती है, फिर फ्रिक्शन pile रहती है। ऐसे ही काफ़ी टाइप की pile रहती हैं और उसमें मटेरियल भी काफ़ी, कुछ टिम्बर यूज़ किया जाता है, कहीं कंक्रीट यूज़ किया जाता है, कहीं स्टील यूज़ किया जाता है, तो हर तरीके से ये होता है। ये बात हम नहीं करेंगे, ये, ये हमारा थ्योरेटिकल पार्ट आ गया। इस पर अगर आपको चाहिए होगी वीडियो ले आएंगे, आप बोलोगे तो ठीक है। अभी आते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट interview क्वेश्चंस रहते हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। थ्योरेटिकल लाऊंगा, थ्योरेटिकल से सिखाऊंगा आपको, लेकिन वो पूरा प्रैक्टिकल टच आपको मिलेगा। प्रैक्टिकली आप पूरा इमेजिन कर पाओगे, यहाँ पकड़ पाओगे कि क्या चीज़ मैं बोल रहा हूँ। देखो ना राइटिंग को देखना ना ड्राइंग को देखना, मैं जो बोल रहा हूँ वो ध्यान देना। देखो कट ऑफ लेवल, सबसे पहले जो क्वेश्चन आता है वो आता है कट ऑफ लेवल क्या होता है हमारी। देखो ये pile लगा लो, ये मैंने एक तरफ बना देता हूँ, फिर मैं वहाँ आपको ले जाता हूँ। ये pile हमारी आ गई, यहाँ पे हमारी pile होने वाली है, ठीक है, ये नीचे तक हमारी pile जाएगी। तो होता क्या है, आपने देखा होगा pile यहाँ तक भरी जाती है पहले, मतलब ये हमारा एक लेवल आ गया कुछ भी, यहाँ तक भरी जाती है और उसको बाद में तोड़ा जाता है। और मोस्टली जब मैंने स्टार्टिंग में देखा था, मैंने सोचा था ये गलत प्रैक्टिस हुई है, वर्कमैनशिप गलत है और ज़्यादा भर दी गई थी इसलिए तोड़ी जा रही है। लेकिन होता क्या है, एक कट ऑफ लेवल रखा जाता है, एक लेवल होता है, वहां तक हमारी जो होती है pile होती होती है, वो वो हमेशा की तरह रहेगी, लेकिन उसके ऊपर, उस लेवल के ऊपर क्या होता है, उसको ज़्यादा एक्स्ट्रा भरा जाता है। और मिनिमम कितना ज़्यादा भरा जाता है वो रहता है 600 mm, इतना मिनिमम उसको भरा ही जाना चाहिए। क्यों भरा जाना चाहिए, होता क्या है देखो मैं समझाता हूं आपको। जब कंक्रीट होता है, ये ट्रिमी पाइप अंदर डाली, बूम प्लेसर की जो कंक्रीट किया जाता है, एक ट्रिमी पाइप है, ठीक है, इसको अंदर डाला, आगे सब कुछ क्लियर होने वाला है। जब यहाँ पे कंक्रीट डाला जाएगा, इसमें क्या होता है, जैसे एक प्रेशर से कोई चीज पड़ती है तो नीचे जो होगी, क्योंकि इसमें पहले प्रोसेस हुआ होता है, आपने bentonite के बारे में पहले मैं बताया भी है और आगे बताने वाला हूँ। क्या होता है, जब इसकी एक्सकवेशन की जा रही होती है उस दौरान आ, मिट्टी गिरे नहीं, तो हम bentonite की एक स्लरी बनाते हैं, फाइबर और bentonite मिक्स करके, तो वो इसको रोक के रखती है। तो वो स्लरी नीचे भी बैठी होती है, थोड़ी बहुत मिट्टी भी नीचे बैठी होगी, और जब एकदम से कंक्रीट यहाँ गिरेगा नीचे, ठीक है, वो जो स्लरी होगी वो ऊपर आ जाएगी और ट्रिमी पाइप तक, ये मतलब यहाँ तक कंक्रीट आ जाता है और स्लरी ऊपर आ जाती है और कंक्रीट डलता जाएगा, जो स्लरी होगी या मिट्टी होगी धीरे धीरे ऊपर होती जाएगी। यहाँ तक जो कट ऑफ लेवल होगा वहां तक तो हमें जो आ, हमारी pile थी वो हमें चाहिए चाहिए, लेकिन उसके ऊपर क्या होता है, वो जो स्लरी और कंक्रीट मिक्स हो जाता है, अनसाउंड एक कंक्रीट बन जाता है, ठीक है, जिसमें मिट्टी भी मिक्स है, कुछ गंद फंद पड़ा हुआ है, वो अच्छा कंक्रीट नहीं है, और उसको तोड़ दिया जाता है। और वो कट ऑफ लेवल से ऊपर जो होता है वो हमारा कौन सा होता है, अच्छा कंक्रीट नहीं होता, उसको तोड़ दिया जाता है। और कट ऑफ लेवल को देखो, ये ड्राइंग में मेंशन होता है, इसको निकालने का तरीका होता है कि कितने लेवल तक, ये डेप्थ पे डिपेंड करता है, फिर ये आपके साइज पे डिपेंड करता है। तो ये आपको ड्राइंग में मेंशन होगा कट ऑफ लेवल, एक लेवल, ऐसा लेवल जहां तक हमारी जो आ, pile है वो सही रहेगी, उसको रखना ही रखना है, लेकिन उसके ऊपर क्या होगा, मिनिमम 600 mm हमें कंक्रीट करना पड़ता है। इसको ऐसे पकड़ के चलो, जब मैं प्रैक्टिकली आपको इस साइड पे ले जाऊंगा वहां आपको कंप्लीट दिखाऊंगा कि क्या है क्या नहीं मैं बोलने वाला था। अभी आगे एक चीज और चीज ध्यान रखना हमारी, देखो ये जब हमारा ये pile हुई है, ठीक है, ये pile हो गई, और ये 75 mm आपको थोड़ी ऊपर रखनी है क्योंकि इसके ऊपर हमारी pile की कैप आने वाली है, ठीक है। तो ये 75 mm थोड़ी ऊपर रखी जाती है कट ऑफ लेवल से, कि बाद में वाटर टेबल ऊपर हो तो पानी अंदर घुसे नहीं, इसलिए ये तरीका किया था, आगे बताऊंगा मैं। अभी चलते हैं अगला, ये तो जो भी चीजें मैं बताने वाला हूँ IS code के हिसाब से बताने वाला हूँ, और वो IS code अगर आप कमेंट करते हो, लास्ट तक वीडियो देखना, मैं बताऊंगा कहाँ आपको मिलेगा। जो लास्ट तक वीडियो देखा वो उसको आइडिया लग जाएगा कहाँ वो IS code मिलेगा, उसमें पूरी डिटेल ये है, लेकिन इस उसमें से मैंने डिटेल निकाली हुई है, कुछ प्रैक्टिकली ऐड की है, तो आपको ईजिली सीखने में मिलेगा यहाँ से। Minimum dia pile as per IS code या IFC के हिसाब से मिनिमम डाया कितना रखा जाता है, देखो जो वाटर बॉडीज रहती है, मैरीन स्ट्रक्चर है कोई भी, तो मिनिमम डाया आ, आ, कितना रखा जाता है, एक मीटर या हज़ार एम एम रखा जाता है, कास्ट इन सितू चालीस चार सौ एम एम रखा जाता है या डेढ़ फीट भी रखा जाता है, ठीक है। ये कोई ए, मतलब परफेक्ट नहीं है, ये मिनिमम रखा जाता है। बाकी डिपेंड किस पे होता है, बाकी डिपेंड होता है आपके लोड पे, आपकी बेरिंग कैपेसिटी सॉइल की और लोकेशन के हिसाब से वो है। फिर नेक्स्ट जो है minimum percentage of area of steel in longitudinal जो स्टील हमारा लगाया जाता है, आपने देखा होगा स्पाइरल ऐसे होता है, बीच में हमारा लॉन्गिट्यूडनल स्टील होगा।
तो वो कितना होता है? तो जो कास्ट इन सीतू की जाती है, जो हमारी पाइल कास्ट इन सीतू की जाती है point four percent of cross section area pile. ये गैमन इंडिया में interview question पूछा गया था ये कि कितना होता है जी, वो होता है पॉइंट फोर परसेंट, जो लॉन्गिट्यूडनल की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, उसके जो स्पाइरल है उसकी बात नहीं हो रही है, point four percent longitudinal cross section area of pile. Clear, यहाँ तक क्लियर हो गया। और फिर जो क्लियर कवर प्रोवाइड किया जाता है किसी pile में, इंडिया I S code कहता है 50 एम एम से कम नहीं करना, लेकिन आपको 75 एम एम कवर देना ही देना है जहां भी pile प्रोवाइड करो। फिर जो लिंक्स प्रोवाइड किए जाते हैं, लगा लो स्पाइरल जो स्टीरअप यूज़ किया जा रहा है स्पाइरल का, उस पर मैंने बार बेंडिंग स्केड्यूल लाया था पहले, आपने वीडियो देखी होगी वो, उसका मिनिमम 8 एम एम का रखा जाता है, फिर कई जगह 10-12 भी रखा जाता है जहां डिपेंड होता है लोड पे। फिर जो स्पेसिंग होती है आपको, वो आपको डेढ़ सौ एम एम से कम नहीं रखनी है, उससे ज़्यादा ही रखिए कोई दिक्कत नहीं है, कम रखी जाती है कई लोकेशन पे। यहाँ पे, यहाँ देखो एक स्टिफनर रिंग होती है हर आ, वो 16 एम एम डाया की प्रोवाइड करनी है आपको हर डेढ़ मीटर पे, तो उससे अच्छा और रहता है। बाकी जहाँ लैप आता है वहाँ स्पेसिंग कम भी होती है। मिनिमम एक pile में आपको कितने बार, छः बार प्रोवाइड करने होते हैं, मिनिमम सिक्स बार आपके रहेंगे ही रहेंगे। और मिनिमम डाया कितना प्रोवाइड करते हैं हम किसी pile में, हम 12 एम एम का सरिया मिनिमम प्रोवाइड करते हैं, बाकी डिपेंड होता है डिज़ाइन के हिसाब से, ड्राइंग के हिसाब से। और जो इनकी स्पेसिंग रहेगी, लॉन्गिट्यूडनल जो सरिया रहेगा उनके बीच की स्पेसिंग रहती है four into dia of aggregate. जो भी मैक्सिमम डाया यूज़ किया जा रहा है उसका चार गुना। क्यों इतना चार गुना किया जाता है? इसलिए चार गुना किया जाता है कि जो कंक्रीट है वो प्रॉपर अंदर घुस जाए, एक प्रॉपर बॉन्ड बन जाए, क्योंकि यहाँ कोई वाइब्रेटर वगैरह यूज़ नहीं किया, सेल्फ कंपैक्शन होती है तो उस हिसाब से किया जाता है। जो मिनिमम ग्रेड यूज़ किया जाता है किसमें, pile foundation में कंक्रीट का, वो एम ट्वेंटी फाइव किया जाता है, उससे ज़्यादा ही किया जाता है कई जगह एम फोर्टी, फोर्टी फाइव, लेकिन मिनिमम एम ट्वेंटी फाइव कर रहे हैं जो I S code four five six को फॉलो करे और जिसमें मिनिमम सीमेंट चार सौ के जी हो ही हो पर एम क्यूब के हिसाब से। फिर जो स्लम्प यूज़ किया जाता है डेढ़ सौ से एक सौ एक सौ अस्सी एम एम का स्लम्प यहाँ यूज़ किया जाता है, क्योंकि सेल्फ कंपैक्शन इसमें होने वाली है, कोई वाइब्रेटर यूज़ नहीं किया जाएगा, तो डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी एम एम यूज़ किया जाता है। फिर ये अगला क्वेश्चन है bentonite की क्वांटिटी। देखो bentonite जो मॉर्श जो इसकी विस्कोसिटी रहती है 30 से 40 सेकंड की रहती है। इस पे मैंने एक वीडियो लाया था bentonite, टोटल bentonite पे था, उसमें आपको कमेंट भी किया था कि सर आपको क्या क्या वीडियो चाहिए, तो जिन बच्चों ने कमेंट किया था सब वीडियोस उनको मिली थी, तो उसमें बताया इसकी पीएच वैल्यू रहती है 9 से 12। ये एसएससी के जेई का एग्जाम हुआ था, वहां पूछी गई थी पीएच वैल्यू bentonite की जो स्लरी बनाई जाती है, जैसे मैं पहले बात कर रहा था, एक स्लरी बनाई जाती है जो हेल्प करती है सॉइल को अपनी पोजीशन में रखने में कि अंदर गिरे नहीं सॉइल, ठीक है। तो डेंसिटी जो रहती है इसकी 1.05 से 1.12 जीएम पर सीसी रहती है। फिर चार्जिंग प्लेट, चार्ज प्लेट या चार्जिंग ऑफ कंक्रीट क्या होता है, देखो होता क्या है, एक फ्रस्टम शेप का एक हॉपर रहता है। जब कंक्रीट किया जाता है ना, ये pile हमारी होती है, ठीक है, ये जो हमारी pile है इसके अंदर कंक्रीट जो डाला जाता है, ट्रिमी पाइप डाल दी, ऊपर इसके फ्रस्टम रखा जाता है। फ्रस्टम होता है मतलब एक हॉपर जैसा बनाया होता है जिसमें कंक्रीट डाला जाता है। उसकी कैपेसिटी डिपेंड करती है हर किसी, अगर 1200 सौ mm का हॉपर है तो अप्रॉक्स 0.25 एम क्यूब उसमें कंक्रीट आता है। तो उस हॉपर को भरा जाता है पहले पूरा। तो नीचे एक प्लेट होती है यहाँ, वो होती है चार्ज प्लेट, वो चार्ज प्लेट होती है, ठीक है। चार्ज प्लेट का काम क्या होता है, इस कंक्रीट को तब तक रोक के रखना है जब तक ये हॉपर पूरा भर जाए। जब ये पूरा हॉपर भर जाता है, इस चार्ज प्लेट को खींच लिया जाता है और कंक्रीट डायरेक्ट यहाँ नीचे गिरता है। और इसका मकसद क्या होता है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया क्यों हम डायरेक्ट गिराते हैं। एक आ, मतलब देखो जहाँ तक हमारी पूरी आ, pile होती है, कुछ एक आ, एक और रखा होता है, पूरा डिज़ाइन में मेंशन भी होता है और साइड पे भी इसको निकाल सकते हो कि आपको कितनी जगह ट्रिमी पाइप कितनी ऊपर रखनी है। ये अप्रॉक्स कई जगह एक फीट होती है, कई डेढ़, कई जगह दो फीट भी रखी जाती है। तो ऊपर क्यों रखी जाती है, जैसे मैंने बताया था नीचे स्लरी होती है और जब चार्ज प्लेट निकालते हैं ये पूरा कंक्रीट एकदम से नीचे गिरेगा और जब एकदम से कोई चीज़ नीचे गिरती है तो स्प्लैश होता है, नीचे वाली चीज़ ऊपर आ जाती है और नीचे, तो जब ये नीचे आ जाती है, इधर इधर पहुंच गया, ट्रिमी पाइप इधर है, जब कंक्रीट हम डालेंगे तो कंक्रीट ऊपर ऊपर जाता जाएगा और जो ऊपर मिट्टी इकट्ठी हुई होगी वो ऊपर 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 जाती जाएगी, ऊपर ऊपर जाती जाएगी, कट cut off level से ऊपर जाएगी, वहाँ पे जो कंक्रीट होगा वैसे भी हमें तोड़ना है तो वो तोड़ के हम निकाल देते हैं। तो उसी कंक्रीट उसको तोड़ते कब है, उसको तोड़ते हैं आफ्टर मतलब सात दिन के बाद तोड़ना होता है, कि उससे पहले नहीं तोड़ते, क्योंकि सत्तर परसेंट उसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो आ जानी चाहिए, उसके बाद तोड़ते हैं। और बीच में हमारे उसके डेवलपमेंट डॉवल्स वॉर होते ही हैं, मतलब एक्स्ट्रा सरिया होता ही है, वो एक्स्ट्रा सरिया निकाला होता है, उसको बेंड किया जाता है, उसके ऊपर पाइल कैप की जाती है। ये मैं आपको साइड पे दिखाऊंगा, आप कईयों ने जिन्होंने देखी होगी उनको आइडिया लग गया होगा। तो ये क्वेश्चन थे आज के, ये मतलब आई होप आपको इसमें से आइडिया लगा होगा। ऐसी तीन वीडियोज़ और आएंगी जिसमें pile foundation के इंटरव्यू के बारे में बताऊंगा, तो ऐसी वीडियोस मैं लाता रहूँगा। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।